शिपिंग इंडस्ट्री 9.2 इसकी शुरुआत करें, इसके पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूं, अच्छे से यहाँ पे समझा दूं कि क्या है शिपिंग इंडस्ट्री। देखिए, इंडिया में टोटल जो मेजर पोर्ट्स हैं 13 हैं। यहाँ पे आपको जो दिखाया गया है इमेज उसमें 12 ही दिखाए गए हैं, लेकिन टोटल 13 है। इन्होंने नहीं दिखाया है अंडमान निकोबार का पोर्ट ब्लेयर पोर्ट, वो भी एक मेजर पोर्ट ही है। तो ये 12 हो गए और एक प्लस वन थर्टीन है। यहाँ पे गलत है मैप, ट्वेल्व प्लस वन होना चाहिए, 13। इसके अलावा आपके कई कंट्री में माइनर पोर्ट हैं और इंटरमीडिएट पोर्ट हैं। अब आपको लगेगा सुन के कि मेजर पोर्ट होता है तो मेजर वहाँ पे वॉल्यूम होता है, नहीं, वो बात नहीं है। एडमिनिस्ट्रेटिव सिग्निफिकेंस है। गुजरात का ही एक यहाँ पे मुंद्रा पोर्ट है, वो एक माइनर पोर्ट है, लेकिन अगर उसकी आप वॉल्यूम देखेंगे तो कई सारे मेजर पोर्ट से भी उसकी ज़्यादा है। तो आप समझ गए, एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर के लिए ऐसा किया गया है मेजर पोर्ट माइनर पोर्ट। तो अब ये समझना पड़ेगा कि भाई क्या होता है इससे फ़र्क करने से। मैरीटाइम ट्रांसपोर्ट जो है कॉन्करेंट लिस्ट में है, ठीक है, स्टेट लिस्ट में या यूनियन लिस्ट में नहीं है, कॉन्करेंट लिस्ट में है। मेजर पोर्ट को मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग देखता है, चूंकि कॉन्करेंट लिस्ट में है तो यूनियन मिनिस्ट्री भी देखेगा ना, तो सारे मेजर पोर्ट को आपका यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग देखता है। और यहाँ एक पोर्ट ब्लेयर वाला जो हो गया, पोर्ट ब्लेयर पोर्ट। और उसके अलावा जो बाकी आपके इंटरमीडिएट पोर्ट है, माइनर पोर्ट है, ऐसे 200 है हमारे कंट्री में, ठीक है, 200 इंटरमीडिएट या माइनर पोर्ट है। उनको रेलिवेंट स्टेट, यहाँ पे 9 कोस्टल स्टेट्स है, वो लोग अपने हिसाब से उसको चलाते हैं। समझ में आ गया आपको? दूसरी बात कि क्या सिग्निफिकेंस है आपके शिपिंग इंडस्ट्री का इंडिया में। बाय वॉल्यूम अगर बात करें, वॉल्यूम की बात करें मतलब सामान का वजन कितना है, तो उसके हिसाब से जो इंटरनेशनल ट्रेड होता है 95% आपके शिपिंग इंडस्ट्री से होता है। और अगर वैल्यू की बात करें कि कीमत कितनी है, तो उसके हिसाब से 70% जो होता है इंटरनेशनल ट्रेड वो आपके शिपिंग इंडस्ट्री से होता है। तो ये आपको हेडसअप देना था मुझे। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे इन्होंने पोर्ट का मैप दिखाया है लेकिन कुछ और इंट्रोडक्शन नहीं दिया, prelims के लिए एनफ नहीं है। मैं आपको एक एक पोर्ट यहाँ पे आप देखते रहिए मैप पे, और मैं आपको जो है बोल के आपका उसका इंट्रोडक्शन बताऊंगा कि उसकी क्या खासियतें हैं, क्या जानना है। अच्छा एक बात और, 13 जो आपके मेजर पोर्ट हुए उसमें से 12 जो हैं वो गवर्नमेंट ओन्ड है, और एक पोर्ट ऐसा है जो कि कॉर्पोरेट एंटिटी द्वारा ओन्ड है। वहाँ भी हालांकि गवर्नमेंट का ज़्यादा स्टेक है, लेकिन उसको हम लोग प्राइवेट पोर्ट बोलते हैं। मैं आपको एक एक करके बताऊंगा, तो ये भी बताऊंगा कि प्राइवेट पोर्ट कहाँ पे काम करते हैं। ईस्टर्न कोस्ट से शुरुआत करते हैं, कोलकाता से। कोलकाता पोर्ट जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसकी एक स्पेशलिटी है। इंडिया का ओनली मेजर रिवराइन पोर्ट जो है वो कोलकाता पोर्ट ही है। मतलब समुद्र से सीधा नहीं, समुद्र से रिवर जोड़ी हुई है, ऐसे करके बनाया हुआ है, ठीक है। Only major riverine port of India is Kolkata port. Kolkata port के अंदर एक और स्पेशलिटी है, इसमें दो डॉकिंग सिस्टम है। ये भी, इसकी भी एक खासियत है, only single one. Hooghly river पे पोर्ट बना दिया कोलकाता पोर्ट, लेकिन हुगली रिवर पे भी पोर्ट बनाया तो अंदर दो डॉकिंग सिस्टम है, एक हल्दिया में है, एक कोलकाता में है, दोनों हुगली रिवर पे ही। कोलकाता वाला जो डॉकिंग कॉम्प्लेक्स है वो हल्दिया के ईस्टर्न बैंक पे है, और जो हल्दिया सॉरी हुगली के ईस्टर्न बैंक पे है, और जो हल्दिया वाला डॉकिंग कॉम्प्लेक्स है वो हुगली के वेस्टर्न बैंक पे है, ठीक है।
मतलब मैप में अगर मैं हुगली रिवर को ऐसे मान लीजिए दिखाऊं तो हुगली रिवर के देखिए ईस्टर्न बैंक पे, राइट, यहाँ पे कोलकाता का डॉकिंग कॉम्प्लेक्स है और वेस्टर्न बैंक पे आपका हल्दिया वाला डॉकिंग कॉम्प्लेक्स है। Only major riverine port of India, very important. Next Paradip, Paradip Orissa में, कोलकाता तो वेस्ट बंगाल जानते हैं आप, पारादीप उड़ीसा में है। इसकी दो खासियतें, एक तो ये जानिए कि महानदी रिवर जो रिवर, महानदी रिवर जो आपके समुद्र में जाती है, बिल्कुल महानदी, महानदी रिवर के यहाँ पे मतलब मुहाने पे ये पारादीप का को ये पोर्ट लोकेटेड है। दूसरा, इंडिपेंडेंट इंडिया में ये ईस्टर्न साइड का पहला मेजर पोर्ट है। नेक्स्ट चलिए आंध्र प्रदेश विशाखापत्तनम। बहुत ज़्यादा आपके झारखंड उड़ीसा एरिया से जितना भी माइन मिनरल का एक्सपोर्ट वगैरह होता है विशाखापत्तनम से बहुत ज़्यादा किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे आपकी नेवी वगैरह भी बहुत अच्छे से है, ईस्टर्न कमांड वगैरह यहाँ पे नेवी वगैरह का, तो विशाखापत्तनम बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको वाइजाग भी बोलते हैं। यहीं पे आपका गैस लीक भी हुआ था जो मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया, स्टायरिन वाला, विशाखापत्तनम। नेक्स्ट तमिलनाडु चलिए, तमिलनाडु में एन्नोर और चेन्नई दोनों आसपास में हैं। एन्नोर पोर्ट जो है थोड़ा ऊपर, एन्नोर पोर्ट की खासियत है, ये ऐसा नहीं है कि एकदम प्राइवेट है, लेकिन एक कॉरपोरेट पोर्ट के नाम पे एक इंडिया का ये सिंगल मेजर पोर्ट है, एन्नोर वाला पोर्ट। यहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट की ही सिक्सटी परसेंट से ऊपर स्टेक है, हालांकि इक्विटी है, लेकिन फिर भी इसको एक पब्लिक कंपनी की तरह रजिस्टर किया गया है एन्नोर पोर्ट। तो ये एक सिंगल मेजर कॉरपोरेट पोर्ट है इंडिया का, एन्नोर पोर्ट। बाकी माइनर वगैरह में है आपके प्राइवेट वाले। नेक्स्ट है चेन्नई। चेन्नई की क्या खासियत है, देखिए इंडिया का सबसे बड़ा पोर्ट अगर कार्गो हैंडलिंग, हैंडलिंग की बात करें तो वो आपका जे एन पी टी है, आपके महाराष्ट्र में, मुंबई के ही पास। सेकेंड लार्जेस्ट जो है वो चेन्नई वाला ही है, और ईस्ट कोस्ट पे आपका चेन्नई जो लार्जेस्ट हो गया, तो चेन्नई की ये खासियत है। नेक्स्ट ट्यूटीकोरिन। ट्यूटीकोरिन क्या है? थूथुकुडी, स्टेरलाइट वाला इशू बहुत पढ़ाई है जगह मैंने आपको। तमिलनाडु में ट्यूटीकोरिन जो है इसको रीनेम करके चिदम्बरम पोर्ट नाम इसका रख दिया गया है। चिदम्बरम आपका पता है ना, फ्रीडम मूवमेंट के दौरान शिपिंग इंडस्ट्री के आपके इंडिजिनस शिपिंग इंडस्ट्री की उन्होंने डेवलप की थी। तो ट्यूटीकोरिन को हम लोग थूथुकुडी बोलेंगे पोर्ट, या फिर आप ये इसको चिदम्बरम पोर्ट बोल दीजिए जो उसका नाम पड़ गया। इसकी खासियत ये है कि ये पहले तो गल्फ ऑफ मन्नार में है, यहाँ पे गल्फ ऑफ मन्नार है वहाँ है। दूसरी खासियत ये, अगर यूएसए के साथ अगर कंटेनर सर्विसेज देखें तो इंडिया का ओनली पोर्ट है जिसका कंटेनर सर्विस यूएसए के साथ यहाँ से ट्यूटीकोरिन से है। अब कोचीन चलिए, कोचीन केरल में पड़ेगा, एकदम केरल से कर्नाटक की बॉर्डर के पास कोचीन पड़ता है। इसकी खासियत यह है कि एक यहाँ पे आइलैंड है, विलिंगटन आइलैंड कोचीन में, वहाँ पे लोकेटेड है। न्यू मैंगलोर पोर्ट ये आपके कर्नाटक में पड़ेगा। यहाँ पे न्यू मैंगलोर पोर्ट में एक गुरपुरा रिवर है, वो आपके अरेबियन सी से मिलती है, वहाँ पे लोकेटेड है। मोरमुगांव वेरी इजी, मोरमुगांव गोवा का पोर्ट है। आपको पता है ना गोवा के इस इलाके में इधर कुद्रेमुख वगैरह में आयरन का बहुत जो है एक्सट्रैक्शन होता है, आयरन बनाया जाता है मतलब फेरस से, तो यहाँ से आयरन का एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा होता है मोरमुगांव से। नेक्स्ट है उसके ऊपर जे एन पी टी। जे एन पी टी को मैं अलग से आपको विकीपीडिया का पेज दिखा के बताऊंगा।
एलिफेंटा आइलैंड आप जानते हो ना, जहाँ पे आपकी एलिफेंटा केव्स वगैरह हैं, उसी के पास में ये लोकेटेड है जेएनपीटी। ये इंडिया का लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट है। पूरे इंडिया के मेजर पोर्ट की जितने भी कंटेनर की जो शिपिंग होती है उसमें 50% से ऊपर इसका अकेले हिस्सा है। इसको हम जेएनपीटी क्यों बोल रहे हैं मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि इसका पूरा नाम जो है जवाहरलाल नेहरू पोर्ट है, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट है, इसलिए जेएनपीटी बोलते हैं। और इसको हम लोग आप नौहा सेवा भी कहते हैं, नौहा सेवा, नौहा जो मरीन से रिलेटेड प्रोबेबली मराठी का वर्ड है, और सेवा तो आप जानते हैं, नौहा सेवा लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट है इंडिया का, 50% से ज़्यादा कंटेनर यहीं से जाता है। ये बिल्कुल मुंबई के पास में आपका जो एलिफेंटा है वहाँ केव्स उसके पास जो है लोकेटेड है। और आप इसको ठाणे क्रीक से भी, ठाणे से भी एक्सेस कर सकते हैं, हालांकि क्रीक मतलब पतला रास्ता समुद्र के अंदर। और this port is the also terminal of western dedicated freight corridor. जो मैंने आपको वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर बताया था, तो बताया था ना कि आपके दादरी से कहाँ जाएगी, मुंबई में जाएगी, थोड़ी देर पहले ही तो बताया। तो उसका जो आपका नीचे वाला पोर्शन है, टर्मिनल जो है वो यहीं पे है, टर्मिनल है ना, यहाँ से शिपिंग इंडस्ट्री से सामान आएगा और ऊपर जाएगा, दिल्ली, हरियाणा, आपके पंजाब वगैरह में भी जाएगा, राजस्थान में भी जाएगा। तो आपको तो मैंने पढ़ा ही दिया वो। नेक्स्ट आपका मुंबई का पोर्ट, तो महाराष्ट्र में देखिए दो हो गए, नीचे हो गया जेएनपीटी, ऊपर हो गया मुंबई। लार्जेस्ट जेएनपीटी है, नॉट मुंबई। मुंबई पोर्ट की कुछ खास खासियत नहीं है, बहुत पुराना पोर्ट है। बहुत पहले इस एरिया को आपके शिवाजी ने, जो शिवाजी हैं महाराज, उन्होंने भी यूज़ किया था इस एरिया को। नेक्स्ट गुजरात में कांडला, ऊपर वाले एरिया में कच्छ के पास। अब इसकी भी एक खासियत है, जब इंडिया पाकिस्तान का डिवीजन हो गया तो इसके जस्ट यहाँ पे आपके सिंध का कराची का पोर्ट है, राइट, जहाँ पे आपका ग्वादर भी है, right, China Pakistan economic corridor जो ग्वादर काशगर वाला है, तो काशगर तो आपके चाइना में है, ऐसे जाके कट के आएगा, लेकिन यहाँ पे ग्वादर है, ग्वादर कराची के पास ही सिंध में है। तो जब डिवीजन हो गया कंट्री का, तो कंट्री को यहाँ पे जो इधर से एक्सपोर्ट वगैरह करना होता तो कैसे करें, तो इसके लिए कांडला पोर्ट बनाया गया। कांडला पोर्ट की ये खासियत है कि यहाँ से ऑयल का इंपोर्ट बहुत ज़्यादा, आप खुद देखिए ना, अरेबियन सी, यहाँ से अरेबियन कंट्रीज हैं, ईरान हो गया, इराक हो गया, सारे कंट्रीज़ का यहाँ से आपको इंपोर्ट करेंगे ऑयल का। और इसीलिए तो रिलायंस की जो जामनगर की रिफाइनरी वगैरह है आपके गुजरात में ही लोकेटेड है, ताकि यहाँ पे जैसे ही क्रूड आए उसकी हम प्रोसेसिंग कर दें। पूरा पोर्ट से इंडस्ट्री कॉन्करेंट लिस्ट कैसे एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं आपको समझ में आ गया। लेकिन न्यूज़ में ये आया है कि कैबिनेट ने अभी रिसेंटली एक अप्रूवल दिया, लगभग पैंसठ हज़ार करोड़, सिक्सटी फाइव थाउजेंड करोड़ खर्च करके एक मेजर पोर्ट बनाएंगे, तो वो आपका फोर्टीन्थ होगा ना कि थर्टीन्थ। कहाँ बनाएंगे? वाधवन में बनाएंगे, महाराष्ट्र में। वाधवन कहाँ है? महाराष्ट्र का जो पालघर जिला है यहीं पे है, मुंबई के बिल्कुल पास में, वहाँ पे एक वाधवन लोकेशन है। तो कोंकण एरिया में आएगा ये, ये जानते हैं ना आप, यहाँ से लेके कर्नाटक तक का जो पूरा एरिया, ये कोंकण एरिया बोला जाता है। कोंकण रेलवे भी बहुत फेमस है, बहुत ज़्यादा उसमें जो है गुफाएं हैं, बहुत ज़्यादा आपके ब्रिजेज बनाए गए थे, हंड्रेड्स ऑफ लोग जो है उसको बनाने में उनकी जान चली गई कोंकण रेलवे में। कोंकण एक और चीज़ के लिए फेमस है, अल्फांसो के लिए। बाकी कोंकणी भाषा भी है आपके रजिस्टर्ड है, वो आपके शेड्यूल्ड लैंग्वेज में है।
ये वाधवन कहाँ लोकेटेड है? वाधवन एक छोटे से टाउन में लोकेटेड है, दहानू में। दहानू एक कोस्टल टाउन है, ठीक है, कोस्टल टाउन है। अगर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो आपका पालघर डिस्ट्रिक्ट जो है, तो ऐसे याद रखिए, पालघर जिला महाराष्ट्र का, उसके अंदर एक टाउन है दहानू, वहीं पे आपका वाधवन लोकेटेड है, कोंकण डिवीजन में आता है। ये पूरा एरिया तो कोंकण डिवीजन में आता है ना। मुंबई के बिल्कुल पास मैंने बोला ना 110 किलोमीटर है। तो यहाँ बाकी आपका अदानी का थर्मल पावर स्टेशन वगैरह भी है। वाधवन प्रोजेक्ट जो है यहीं पे चलेगा, रेवास नाम की जगह में वहाँ पे। तो जब इतना बड़ा प्रोजेक्ट चलेगा तो क्या नौसिखुओं को दे देंगे? नहीं। आपने ऊपर थोड़ी देर पहले पढ़ा ना जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट, मैंने आपको पढ़ा दिया, तो वो लीडरशिप लेगा और एक स्पेशल पर्पस व्हीकल इसके लिए बनाएंगे, एसपीबी बनाएंगे। फिर से वही रिपीटेड चीज़ एसपीबी। तो एसपीबी में जो लीडरशिप लेगा वो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट लेगा, बाकी उसके अलावा और भी कुछ लोग होंगे इसमें। तो गवर्नमेंट की ये ओन्ड होगी और यहाँ पे पोर्ट का इंफ्रास्ट्रक्चर 65,000 के आसपास खर्च करके करोड़ में बनाया जाएगा। तो ये जो बनाया जा रहा है ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड में बनाया जा रहा है, पीपीपी मोड में। मोदी गवर्नमेंट भाई, प्राइवेटाइजेशन हर जगह। अगर जवाहरलाल नेहरू पोर्ट की बात करें तो इंडिया का बिगेस्ट कंटेनर पोर्ट है, पढ़ा दिया, वर्ल्ड में इसका ट्वेंटी एट्थ पोजीशन है। और अगर जब वाधवन रेडी हो गया तो वो दुनिया के टॉप टेन कंटेनर पोर्ट में बन जाएगा। इसीलिए जेएनपीटी की मदद ली जा रही है ना। जेएनपीटी आपका लार्जेस्ट पोर्ट है कंटेनर के मामले में, तो अगर आपको टॉप टेन के लेवल का अगर कोई पोर्ट बनाना है तो जेएनपीटी को लीडरशिप लेनी पड़ेगी, तो एसपीबी में उसी का मेजर स्टैक है। यहाँ पे क्या है कि नेचुरल ज्योग्राफी ऐसी है वाधवन में कि जो शिप है उसको 18 मीटर का ड्राफ्ट मिलता है। अब ड्राफ्ट मिलता है तो क्या होता है, ड्राफ्ट क्या होता है, ये ऐसे शिप, ये मान लीजिए कि वाटर लाइन है, ये तो देख रहे हैं ना ब्लू वाला, ये मान लीजिए वाटर लाइन है और शिप है ऐसा, शिप है ऐसा, राइट। ये जो लोवेस्ट पोर्शन होता है शिप का, इसको कील बोलते हैं, और यहाँ से वाटर लाइन आ गई, इस दोनों के बीच में जो डिफरेंस होता है उसको ड्राफ्ट बोलते हैं। अब आपको ये जितना मिलेगा, आप सोचिए जितना मिलेगा, जितना उसके हिसाब से आप आर्किमिडीज प्रिंसिपल का यूज़ करके इतना समझ सकते हो कि कौन पे पोर्ट पे कितना बड़ा आप जो है शिप लेके जा सकते हो, कितना सामान लदा हो सकता है। तो ड्राफ्ट जो है अगर नेचुरली अगर आपको मिले इतनी गहराई हो तो बहुत अच्छा जो है शिप वहाँ पे चलेगा। गहराई बहुत ज़रूरी है। इसी डिफरेंस के कारण आपका ईस्टर्न और वेस्टर्न कोस्ट में जो भी डिफरेंस है कि मेजर शिपिंग इंडस्ट्री जो है ईस्ट कोस्ट में डेवलप नहीं हो पाई है, वेस्ट कोस्ट में ज़्यादा हुई है, क्योंकि वहाँ ये जो ड्राफ्ट वगैरह है, ज्योग्राफी वगैरह जो है इस तरह की मिलती है। तो यहाँ पे वाधवन के पोर्ट में 18 मीटर का आपको ड्राफ्ट तो नेचुरली मिल रहा है और 20 मीटर का नेविगेशनल चैनल भी मिल रहा है, तो एक नेचुरल भी वहाँ पे मतलब आपका एडजस्टमेंट है बढ़िया। अगर आपको मैं दिखाना चाहूँ ड्राफ्ट ऐसे तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन ड्राफ्ट क्या होता है चलिए एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ अलग से। इंटरनेट की खूबसूरत तस्वीरें देखते हैं। जैसा इमेज में मैंने ड्रॉ किया था, आप ध्यान से देखेंगे तो ये जो ब्लू कलर वाला ऐसे देख रहे हो ना आप, ये वाटर लाइन है, ठीक है, ये वाटर लाइन है और ये जो है सॉरी ये ये वाटर लाइन है, हाँ, ठीक है, नहीं ये वाटर लाइन हो गई, और ये वाला जो ऊपर का पोर्शन है यहाँ पे, यहाँ तक कील तक का जो पोर्शन है, नीचे वाला जो पोर्शन होता है उसको कील बोलते हैं, अंदर जो जाएगा। तो एक मिनट रुकिए, यहाँ से एक्सप्लेन ठीक से नहीं हो पाएगा, मैं बेटर इमेज दिखाता हूँ। ये देखिए, हाँ ये सही है। अब देखिए ये होता है कील, नीचे का पोर्शन, ठीक है, और ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे जो लाइन खींच रही है वो वाटर का लेवल है। ये जो डिस्टेंस होती है इसी को ड्राफ्ट बोलते हैं। जितना आपको ड्राफ्ट मिले उतना अच्छा है। तो नेचुरली यहाँ पे आपको वाधवान में अच्छा खासा ड्राफ्ट मिल रहा है। फिर वाटर लाइन के ऊपर का जो आप ये देखते हो पोर्शन शिप की, जहाँ पे आप बैठ बैठ सकते हो, तो इसको हम लोग फ्री बोर्ड बोलते हैं। लेंथ ऐसे कैलकुलेट होती है पूरी, यहाँ से लेके यहाँ तक कैलकुलेट होती है। तो ये होते हैं ड्राफ्ट, फ्री बोर्ड और लेंथ एक शिप के। अगर डेफिनेशन देखोगे आप विकीपीडिया से तो ड्राफ्ट और ड्रॉट भी बोलते हैं ना। Ship of a ship hull, hull जो आगे का पोर्शन हो गया, is the vertical distance between the water line and the bottom of the hull. ये हल हो गया पूरा, कहाँ गई इमेज, ये हल हो गया पूरा शिप का। तो वाटर लेवल और बॉटम जो है हल का, उसके बीच की जो डिस्टेंस है उसको ड्राफ्ट बोलते हैं। नीचे का जो पोर्शन होता है हल का उसको कील बोलते हैं। कील ये हो गया, एक मिनट, कील ये हो गया, तो कील ये हो गया, वाटर लाइन ये हो गया, दोनों के बीच का डिस्टेंस ड्राफ्ट हो गया, right. In the case of not being included in the, अच्छा ये सब कोई ज़रूरत नहीं है। इससे ये डिटरमाइन होता है कि मिनिमम डेप्थ जो है ऑफ ए वाटर और ship a boat can safely navigate, कितना मिनिमम डेप्थ तक जा सकता है। तो नेचुरली अगर अवेलेबल हो तो आप जो है थोड़ा कम शैलो वाटर में भी चल सकते हो, ठीक है, यही इसकी खासियतें हैं। तो यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि इंडिया में 12 मेजर पोर्ट हैं, गलत लिखा है, 13 मेजर पोर्ट हैं, एक आपका पोर्ट ब्लेयर वाला भी है। देखिए Port Blair port is a sea port in South Andaman, Andaman Nicobar में ये एक मेजर पोर्ट है, located on Andaman sea, one of the major ports हैं, और इसको Port Blair port trust operate करती है, ठीक है। Applicable to the major Port Blair from, ये क्या बोल रहे हैं, मेजर पोर्ट ट्रस्ट एक्ट जो है एप्लीकेबल है यहाँ पे, तो इसलिए आपका ये मेजर, मैंने आपको बोला ना एडमिनिस्ट्रेटिव सिग्निफिकेंस के लिए बनाया जाता है। तो पोर्ट ब्लेयर इंडिया का थर्टींथ मेजर पोर्ट बना था अंडमान निकोबार में, ये 2010 की घटना है जिसको इन्होंने यहाँ पे मिस कर दिया है। तो एक minute, so only two major port trust namely JNPT 1989 and Ennore Kamarajar port 1999 and 9 major port trust by the state government have been developed in last 30 years. Last 30 year की बात कर रहे हैं, ये जानने की कोई ज़रूरत नहीं है। इंडिया में टोटल 13 मेजर पोर्ट कर लीजिएगा और 205 नोटिफाइड माइनर और इंटरमीडिएट पोर्ट्स हैं। जो माइनर और इंटरमीडिएट है उसको स्टेट गवर्नमेंट देखेगी, जो मेजर है उसको आपका central government ministry of shipping के थ्रू देखेगा। अब बात हो रही है मल्टी मॉडल टर्मिनल की। मल्टी मॉडल क्या होता है? एक से ज़्यादा मोड है ना, बड़े शिप छोटे शिप, एक से ज़्यादा मोड हो गया, इसी को मल्टी मॉडल बोलते हैं और कुछ नहीं है। Second riverine multi modal terminal river Ganga पे कहाँ बनाया गया? साहिबगंज झारखंड में। तो पहला कहाँ बनाया गया था? आपके वाराणसी में, है ना, उसको इनाग्रेशन किया गया था आपके नवंबर 2018 में। अब ये सेकंड बन रहा है साहिबगंज झारखंड में। तो आपको समझने की जरूरत है भाई क्या है साहिबगंज, कहाँ है।
लोगों की प्रॉब्लम क्या है कि कई बार चीज़ें एक्सप्लेन नहीं करते और कई बार चीज़ें एक्सप्लेन करते हैं तो कुछ ऐसे एक्सप्लेन करते हैं कि उनको ना खुद पता होता ना पढ़ने वाले को समझ में आता है। अब multi modal transport, multi modal transport का यहाँ पे एक चलिए आपको डेफिनेशन मिलेगा कि मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट में एक से ज़्यादा मोड होते हैं। आप ये बताइए, क्या मुझे मल्टी का नाम नहीं पता, मोर देन वन मोड का नाम नहीं पता, तो ये मल्टी मॉडल हो गया। आपको कंफ्यूजन किस लेवल पे होगा मैं बताता हूँ। अब यहाँ पे कोई रिवर है, एक तो आप सोचोगे कि नाव के थ्रू ले जाएंगे, कि क्या रिवर में ट्रेन चलाएंगे, कि बड़े शिप की बात कर रहे हैं, छोटे शिप की बात कर रहे हैं, कि तो दो मोड हो गए, या फिर केला काट लो, केला काट के रस्सी से जोड़ दो जैसे हम लोग बचपन में करते थे, और उसको पानी पे चला दो। केला काट के आपको पता है ना, बनाना को जो आप काट देंगे उसका थंब जो होता है, स्टेम जो होता है, तो उसको आप अगर ऐसे काट दोगे और फिर ऐसे बना बना के अगर आप रस्सी से उसको फिर फाइनली जोड़ दोगे, हम बचपन में यही करते थे, नदी के किनारे थे हम लोग, कोसी नदी के किनारे, जोड़ दोगे तो उसके ऊपर आप बैठ जाओ आराम से, वो फ्लोट करता है, आपकी नाव बन जाती है। वो अलग बात है कि उसमें घेरा नहीं होता किनारे में, तो कभी कभी पलट भी जाते हो, तो घेरा भी बना लेना। तो क्या इस तरह की चीज़ें होंगी तो इसको बोलेंगे मल्टी मॉडल के डिफरेंट टाइप के मोड हैं। या दूसरा ये कन्फ्यूजन हो सकता है कि क्या यहाँ पे जो कार्गो आ रहा है, जेटी, जेटी बनाते हैं ना, पड़ाव जो बनाते हैं यहाँ पे बड़ा सा प्लेटफॉर्म बनाते हैं, तो जो क्या कार्गो आ रहा है तो वो कार्गो चूँकि ट्रेन से आएगा या एयरपोर्ट से आएगा या ऑटो से आएगा और नीचे यहाँ पे नाव में जाएगा, तो क्या उसके हिसाब से मल्टी मॉडल बोल रहे हैं? क्या मल्टी मॉडल है ना, एक्सप्लेनेशन तो है नहीं। मल्टी मॉडल एक अलग चीज़ है, मल्टी मॉडल एक कॉन्ट्रैक्ट का टाइप है। यूनाइटेड नेशन ने इसकी डेफिनेशन दी है कि कोई भी ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जहाँ पे ट्रांसपोर्ट अगर आपको करनी है तो उसके लिए more than one mode use होगा। अब आप बात को समझिए, मैं एक कैरियर हूँ, मेरा नेशनल वाटरवे वन जो है आपका इलाहाबाद से लेके हल्दिया वाला, उसमें मैं ऑपरेट करता हूँ नेशनल वाटरवे, जिसको कि राष्ट्रीय जल मार्ग विकास प्रोजेक्ट भी कहते हैं, तो मैं उस पर ऑपरेट करता हूँ। आप अपना सामान लेकर आए, आपने बोला कि आपका सामान इलाहाबाद में नैनी में है, ठीक, मैंने कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया कि मैं इसको अमेरिका पहुंचा दूंगा। आप खुश हो, अमेरिका जाएगा मेरा नैनी का सामान, कैसे जाएगा? तो मैंने बोला मल्टी मॉडल जाएगा। अब मैंने कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया, मैंने, मैं करियर हूँ, मेरी जिम्मेदारी है, मोर देन वन मोड अगर लगेंगे ट्रांसपोर्ट करने में सामान को तो मल्टी मॉडल होगा। चलिए कैसे, एक एग्जांपल लेते हैं, मैं ढेर सारा मोड बताता हूँ। आपका सामान रखा हुआ था नैनी में, है ना, नदी के किनारे, तो वहाँ पे एक छोटी सी आपकी दुकान थी, वहाँ पे आपने क्या पैदा किया था? प्यार पैदा किया था। प्यार जो है आपको यूएसए भेजना है, न्यूयॉर्क। तो मैं आपके पास गया, मैंने आपसे प्यार खरीदा, ठीक है, प्यार खरीदा और प्यार लेकर मैं उसको क्या करता हूँ, ऑटो में डालता हूँ। वन मोड हो गया। ऑटो में लेके मैं उसको कहाँ लेके जाऊँगा, जो आपका नेशनल वाटरवे का वहाँ पे जो जेटी होगा वहाँ उतारूंगा। तो नदी है यहाँ पे, ठीक है, तो मैं ऑटो से प्यार लेकर आया, फिर यहाँ पर जेटी के पास गया, फिर उसको मैंने क्या किया, एक शिप में डाल दिया, नाव में डाल दिया। दूसरा मोड हो गया नाव। अब यहाँ से नाव चली चली इंडिया का जो यहाँ पे आपका कोस्ट है, हल्दिया चली गई नाव, है ना। हल्दिया का तो पोर्ट मैंने आपको समझा दिया ना, only riverine port, west bank पे हल्दिया, ईस्ट बैंक पे कोलकाता, कहाँ पे हुगली रिवर पे। खैर, तो यहाँ आपका सामान चला गया। अभी तक कितने मोड यूज हो गए, दो मोड यूज हो गया, ठीक है।
अब नेक्स्ट में क्या हो रहा है कि यहाँ पे सामान जब किया तो वहाँ से शिपिंग इंडस्ट्री है तो उसको लेकर गई यूएसए। सामान क्या है? प्यार। तो यूएसए वगैरह जो भी है मैप वगैरह, चलिए पहुँच गया। यहाँ जब आप पहुँचे तो अब उसको जो है कहीं अच्छे अच्छे जगह, मान लीजिए कि कैलिफोर्निया जाना है यहाँ से, तो वहाँ से वो जहाज़ से गया आपका प्यार, तो तीन मोड यूज़ हो गया ना इस तरीके से। इसी को मल्टी मॉडल बोलते हैं। एक कॉन्ट्रैक्ट में आप जिम्मेदारी ले लेते हो कि more than one mode use होगा। अब मेरी जिम्मेदारी, यही जरूरी नहीं कि पूरा नेशनल वाटरवे मेरा हो, सारे ऑपरेटर मेरे हों, लेकिन मैं अपने लोगों को पैसा देके करवाऊंगा काम। इसी को बोलते हैं मल्टी मॉडल। तो मल्टी मॉडल टर्मिनल तीन डेवलप किए जाने थे आपके नेशनल वाटरवे वन पर। आपको पता है ना, इंडिया में नेशनल वाटरवे का जो प्रोजेक्ट है उसमें 111 वाटरवेज बनाने की बात की है। तो शुरुआत के तीन चार इंपॉर्टेंट होते हैं, मैं आपको लिस्टिंग बता दूंगा, बाकी है ये इतना ही जानने की जरूरत नहीं है सबसे। लेकिन जो अगर इंपॉर्टेंट है तो पहला वाला नेशनल वाटरवे वन ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेशनल वाटरवे वन जो है इलाहाबाद से चलेगा और हल्दिया जाएगा, तो पूरे जो इस इलाके का यूपी बिहार का सामान है वो सीधा सीधा शिपिंग इंडस्ट्री में पहुंच जाएगा। तीन बनाने थे मल्टी मॉडल इसमें जंक्शन, तो पहला तो वाराणसी में बना दिया था, याद रखिए इलाहाबाद से शुरुआत हो रही है लेकिन बनाया पहला वाराणसी में। उसके बाद दूसरा जो है आपके साहेबगंज झारखंड में बनाया, मैं बताऊंगा कहाँ पे है साहेबगंज झारखंड, चिंता मत करिए, ठीक है। इसका इनॉग्रेशन वगैरह हो गया है। ये रिवराइन मल्टी मॉडल टर्मिनल है, सामान कहीं से भी डिफरेंट मोड से आए हम हैंडल कर लेंगे, टर्मिनल है, ठीक है। तो और क्या है, इसको कौन देख रहा है इसको? आपका जो नेशनल वाटरवे वन है जो आपकी इंडिया, एक सेकेंड, इंडिया का मैप तो इन्होंने दिया हुआ ही ना, चलिए उसी को यूटिलाइज करते हैं। अरे रुक जा भाई, अरे रुक जा रे बंदे, अरे थम जा। तो ये हो गया, इलाहाबाद यहाँ पे है लगभग, तो ऐसे जाएगा आपके कोलकाता का, ये आपका नेशनल वाटरवे वन हो गया। बाद में इसको क्या कर रहे हैं कि यहाँ से निकाल के बांग्लादेश से क्रॉस करा के कनेक्ट करके रिवर से इसको यहाँ पे सादिया पहुंचा देंगे। सादिया यहाँ पे एकदम असम के लास्ट में है ना, और धुबरी यहाँ पे, तो धुबरी सादिया जो है आपका नेशनल वाटरवे टू है, वो आपके ब्रह्मपुत्रा पे। बाद में इसको यहाँ भी कनेक्ट कर देंगे, बट अभी ये चलिए इलाहाबाद है। इलाहाबाद में आपका नहीं किया है मल्टी मॉडल, वो प्लान भी नहीं है। बनारस में किया था, ये बनारस यूपी में पड़ेगा बॉर्डर पे बिहार के, आपके मुगल सराय, बनारस में पहला डेवलप किया था। अब जब आप यहाँ पे देखेंगे तो ये ऊपर जो पोर्शन है बिहार का मैप है, नीचे झारखंड का। झारखंड का जो one of the most westward और नॉर्थवर्ड डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, वहाँ से गंगा कट के निकलती है। साहेबगंज में मल्टी मॉडल टर्मिनल बना रहे हैं। याद रखिएगा झारखंड में एक ही डिस्ट्रिक्ट से गंगा जाओ के जाती है, वो साहेबगंज है, तो उसके बाद वो बंगाल में चली जाती है, तो वहाँ डेवलप करें। तीसरा कहाँ? तीसरा हल्दिया में डेवलप करेंगे, ठीक है। एक हल्दिया में वेस्ट बंगाल में, एक साहेबगंज में झारखंड में, और एक यूपी में बनारस में। तीनों स्टेट में आपका है करना, क्योंकि इन्हीं तीनों स्टेट से नेशनल वाटरवे वन है आपका। क्लियर?
मैप में देखिए, इलाहाबाद से गंगा हुई, बनारस गई, है ना, फिर बिहार गई। ये जो यहाँ पे आप, ये झारखंड का पोर्शन है, ऐसे देख रहे हैं, ये झारखंड का पोर्शन है। यहीं साहेबगंज ऐसे कट के फिर वेस्ट बंगाल। बाद में हम क्या ट्राई कर रहे हैं कि धीरे धीरे इसको जो है बांग्लादेश के थ्रू कनेक्ट करके ऐसे ऐसे करके इसको, सॉरी ऐसे ऊपर गया कहे करके धुबरी ले जाएंगे। और धुबरी से सादिया नेशनल वाटरवे टू, टू है, सादिया यहाँ पे है, समझ गए। ये आपका नेशनल वाटरवे वन और टू मैंने यहीं पर करा दिया है, बाकी मैं आपको लिस्टिंग थोड़ी सी और करा दे रहा हूँ। नेशनल वाटरवे वन इलाहाबाद नहीं बोलिएगा, प्रयागराज से हल्दिया बोलिएगा। ये गंगा भागीरथी हुगली रिवर सिस्टम पे है, तो यूपी बिहार झारखंड वेस्ट बंगाल कवर हो गया इसमें, ठीक है। बिहार में कोई टर्मिनल नहीं है, सॉरी बिहार झारखंड को एक ही मिला के बोल दिया कि तुम्हारा एक टर्मिनल साहिबगंज में। साहिबगंज बिल्कुल यार बिहार के बॉर्डर पे है, तो दिक्कत क्या है, भागलपुर पड़ता उधर। नेशनल वाटरवे टू सादिया धुबरी, ये ब्रह्मपुत्रा रिवर पे है, वो तो मैप आपको दिखा देना मैंने, दिखाई ना, दिखाई ना, दिखाई कि नहीं दिखाई? अरे भैया एक सेकेंड, हाँ ये वाला धुबरी सादिया, ठीक है। तीसरा जो है ये कैनाल वगैरह पे बना हुआ है, Kollam Kozhikode stretch of west coast canal and Champakara canal, Udugamada canal Kerala में है। तो ये आपका यहाँ पे दिखा देता हूँ, हल्का सा दिखेगा आपको केरल का एरिया, ये देख रहे हैं ना, कोट्टापुरम वेस्ट कोस्ट कैनाल यहाँ पे चलता है। ये बैक वाटर्स हैं, सॉल्ट वाटर और फ्रेश वाटर यहाँ पे मिला जुला केरला का। तो इस पे आपका नेशनल वाटरवे थ्री है। और चौथा भी देख लेते हैं, चलिए चौथा कहाँ पे है, काकीनाडा पुडुचेरी स्ट्रेच, ये भी टैंक वगैरह पे है आपके, ये आपके पड़ेगा पुडुचेरी, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना तीनों में। और कुछ ब्रिजेज हैं वो भी इसमें कवर होती है, कृष्णा रिवर के आसपास है। तो ये कहाँ है, आ, Bhadrachalam Rajahmundry stretch of Godavari river और थोड़ा बहुत कृष्णा पे, ये यहाँ पे पड़ेगा, ठीक है, राजमुंद्री से लेके आपका, तो इसमें आंध्र प्रदेश, पौंडीचेरी और तमिलनाडु होंगे, है ना, आंध्र प्रदेश, पौंडीचेरी और तेलंगाना है, सॉरी तेलंगाना आया है, तमिलनाडु नहीं आया है यहाँ पे। ये वाले को काउंट कर रहे हैं ऐसे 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 ऐसे, राइट। तो नीचे का पोर्शन किसमें काउंट होगा, नेशनल वाटरवे फाइव में क्या काउंट होगा, ये तालचर धमरा, ये आपका उड़ीसा में हो जाएगा, राइट। तो ये सारे हैं, आपको एक जो है नेशनल वाटरवे वन टू ज़्यादा से ज़्यादा याद रख लीजिए, और केरल वाला तीन, इतना ही काफ़ी है। नेशनल वाटरवे फोर जो आप याद रखें, पौंडीचेरी, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना है, कृष्णा रिवर और आपका जो गोदावरी रिवर है वो काउंट होगा, ऐसे है ये एरिया में, ठीक है। ज़्यादा डिटेल जानने की ज़रूरत नहीं है। अब इस सारे को देख रहा है national waterway authority of India. तो ये national waterway authority of India क्या है उसको एक बार समझ लेना चाहिए। सॉरी, नेशनल वाटरवेज अथॉरिटी बोल रहा था, इनलैंड वाटरवेज अथॉरिटी है। क्यों? क्योंकि मतलब आपका समुद्री नहीं है ये, है ना। नॉर्मल आपके टेरिटोरियल वाटर में रिवर वगैरह के अराउंड करना है, कैनल वगैरह के अराउंड करना है।
India has an extensive network of inland waterways, river हो, कैनल हो, बैक वाटर्स हो। जैसे केरला का आपको बैक वाटर बताया ना, बैक वाटर मतलब समुद्र के बगल वाला जो आपका पानी के साथ मिक्सिंग हो रही है फ्रेश वाटर वगैरह के साथ, तो वो इलाका कहलाता है बैक वाटर कहलाता है। आप अपना हनीमून जो है केरला के इसी बैक वाटर में मनाइए, अल्पुजा जाइए। क्रीक्स भी होते हैं पतले वाले, जैसे आपके है ना सर क्रीक, पढ़ाया तो है पूरा पाकिस्तान में। ये स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है, ये इसको आज नहीं 1986 में ही क्रिएट किया गया था, 33 ईयर्स अगो। ओके, तो इसको स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है तो एक्ट क्या था? Inland Waterways Authority of India is a statutory authority in charge of the waterways in India. It was constituted under Inland Waterways Authority of India Act 1985 by the Parliament of India. Headquarter इसका नोएडा उत्तर प्रदेश में है। याद रखिएगा, it does the function of building the necessary infrastructure in this waterways. उसकी सर्वे करना, इकोनॉमिक फिजिबिलिटी देखना, नए प्रोजेक्ट का उसका एडमिनिस्ट्रेशन करना, ये सारा कुछ देखता है। ओके, नेशनल वाटरवे 1 जो है, जिसको आप लोग राष्ट्रीय जल मार्ग विकास प्रोजेक्ट भी बोल रहे हैं, उसमें फंडिंग आपको मिल रही है वर्ल्ड बैंक से। याद रखिएगा, इन्वेस्टमेंट जो हो रहा है वहाँ पे वर्ल्ड बैंक का फंडिंग हो रहा है। अब इतनी कहानियाँ सुना दी, थोड़ा टेक्स्ट पे आ जाइए भाई, मुद्दे पे आ जाइए, मुद्दे पे। तो second riverine multi modal terminal Ganga पे इनाग्रेशन हो गया उसका, साहिबगंज झारखंड में। इसके पहले कहाँ बना था? बनारस में, और इसके बाद कहाँ बनेगा? हल्दिया में। और क्या न्यूज़, न्यूज़ है? Inland, inland waterways authority of India, पढ़ा दिया उसके बारे में, उसका इंप्लीमेंटेशन एजेंसी है, इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है। नेक्स्ट क्या है? Multi modal transport is the movement of good from point A to point B using different mode of transport by a single transport operator. तो सिंगल ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर का मतलब ये नहीं कि बीच में कोई भी दूसरा ऑपरेटर नहीं होगा, ऑब्वियसली होगा, लेकिन एक कोई जिम्मेदारी ले रहा है, दूसरा ऑपरेटर से वो बात कर लेगा, उसको अपना अलग से पैसा देगा, कट देगा। तो ये एक इफेक्टिव मोड है in large and diverse country like India where an end to end delivery is a humongous task. अब कोई यहाँ पे बैठा हुआ उसको प्यार भेजना है यूएसए में, अब कितने लोगों से बात करे, कोई एक ले ले ऑपरेटर काम, तो मल्टी मॉडल अच्छी बात है। मल्टी मॉडल के लिए आपके देख कंट्री में एक्ट भी है, यूनाइटेड नेशन भी डेफिनेशन देता है, आपके कंट्री में भी एक्ट है, मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट एक्ट। ये इंडियन पार्लियामेंट में 1993 में पास हुआ था। और क्यों हुआ था? ताकि आपका मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर्स वगैरह जो है उनके लिए एक स्टैंडर्डाइज रूल से, रेगुलेशन से बेस्ड एक स्टैंडर्डाइज रेजिम पैदा करें, ताकि कंज्यूमर वगैरह भी सही से रहें और ये जो आपकी कंपनीज है मल्टी मॉडल वाली वो भी सही से रहें। अब नेक्स्ट है आपका इशू जो है, टॉपिक जो है वो रिलेटेड है एक्चुअली चाबहार से। हुआ क्या है, Indian India ports global limited आपको पढ़ना है। क्यों पढ़ना है? गवर्नमेंट ने क्या किया है, government has approved exemption of India Ports Global Limited IPGL from Department of Public Enterprises guidelines for a smooth execution of Chabahar project. Chabahar project के स्मूथ एग्जीक्यूशन के लिए जो आपका डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेज होता है, याद आ रहा है या कहाँ पे होता है? अरे ministry of heavy industries and public enterprises, ministry of heavy industries and public enterprises के अंदर ही एक डिपार्टमेंट होता है, डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेज, नाम में ही है।
उसने ये बोला है कि हम यहाँ पे एग्जम्पशन दे रहे हैं इंडिया पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड को, जो कि आपके चाबहार पोर्ट प्रोजेक्ट को देख रही है, ताकि वो थोड़ा फ्रीली काम कर पाए, अपना स्मूथ एग्जीक्यूशन पर कर पाए। तो ये कब बनाया था, कैसे? आईपीजीएल को इंडिया पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड को एक स्पेशल पर्पस व्हीकल की तरह बनाया गया था। यहाँ भी देखिए, जैसे आपका नया पोर्ट बना रहे हैं ना वाधवन, तो वाधवन के पोर्ट बनाने के लिए जेएनपीटी देख रहा है ना, राइट। तो यहाँ भी आईपीजीएल जब बनाया गया था चाबहार के लिए, खास करके चाबहार के लिए स्पेशल पर्पस व्हीकल जो हमारी कंट्री का है वो इंडिया पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड है आईपीजीएल, उसको भी बनाया गया था। तो एक तरफ आपके जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट था जेएनपीटी, और दूसरा दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट था। अब ये दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट कहाँ पे बताइए? गुजरात में याद है कांडला वाला पोर्ट जो कच्छ में बताया था, वही दीनदयाल वाला है। तो दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट आपका गुजरात कांडला वाला, उसी का नाम है। और जेएनपीटी, इन दोनों ने मिलकर आईपीजीएल बनाया था इंडिया पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड, ताकि चाबहार पोर्ट को डेवलप किया सके, किया जा सके, उसका मैनेजमेंट किया जा सके। Shahid Beheshti port of Chabahar in Iran, Chabahar port जो है उसको Shahid Beheshti port of Chabahar Iran बोलते हैं। All the shares of JNPT and DPT, जो दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट है यहाँ पे और जो जेएनपीटी है, उनके सारे शेयर को परचेज किया था सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड ने, एसडीसीएल ने। अब ये एसडीसीएल क्या है? सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड क्या है? ये एक देखिए सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है, एंड देयरफॉर आईपीजीएल क्या हो गया, एसडीसीएल का सब्सिडियरी हो गया। तो इसी तरह से सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज हो गया। तो आप ये बताइए कि आपके जो गाइडलाइन अब इसके एप्लीकेबल होंगे, as a result guidelines of DPE are technically applicable to IGPL. तो अब उसी में उसको एग्जाम्पशन दिया। आप स्टोरी को नहीं समझ पा रहे हैं, मैं बता रहा हूँ, सुनिए। आपको चाबहार में ये शहीद बहेश्ती पोर्ट डेवलप करना था ईरान में, कंट्री का, आपकी कंट्री का मिलके ईरान के साथ। आपने उसके लिए एक स्पेशल पर्पस व्हीकल बनाई IPGL, India ports global limited. उसको बनाने के लिए आपने दो चीज़ें यूज़ की, एक तो दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट कांडला और दूसरा जेएनपीटी। ये दोनों ने मिलकर स्पेशल पर्पस व्हीकल बनाया और उसी स्पेशल पर्पस व्हीकल को हम लोग आईपीजीएल बोल रहे हैं चाबहार के लिए। बाद में क्या हुआ कि सारे जो शेयर थे जेएनपीटी और डीपीटी के, मतलब दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट के, उनके सारे शेयर को आपके सागर, सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड ने खरीद लिया। अब ये सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है। अब जितने भी पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज होते हैं उस पर रूल रेगुलेशन जो चलते हैं आपके डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस के चलते हैं, ministry of heavy industry and ministry of heavy industry and public enterprises के। लेकिन अगर ministry of heavy industry and public enterprises अगर बहुत ज़्यादा इसको अपने सिकंजे में ले ले एसडीसीएल को, सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड को, जिसके अंदर शेयर हैं आपके जेएनपीटी और डीपीटी के, और वो देख रही है किस चाबहार पोर्ट को, उसकी फ्रीडम खत्म हो जाएगी। तो उसको एक अलग से थोड़ा टेक्निकली उसको एग्जम्पशन दिया कि ताकि आप आराम से इकोनॉमिकल तरीके से फास्ट काम कर, कर पाओ, क्योंकि ईरान जो है नाराज़ हो रहा है। ईरान बोल रहा है कि आपने जितने प्रॉमिसेस किए तो उतना जल्दी काम नहीं कर रहा हूँ। तो यही पूरी न्यूज़ थी। नेक्स्ट है लोकतक इनलैंड वाटरवेज प्रोजेक्ट। ये क्या है? लोकतक लेक आप जानते हो ना, लोकतक लेक आपके मणिपुर में, तो इसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग ने एक अप्रूवल दी है कि लोकतक इनलैंड वाटरवेज का डेवलपमेंट करेंगे, ये मणिपुर में चलेगा और ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम होगी। प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए inland water transport connectivity north east में डेवलप करने के लिए, बूस्ट करने के लिए, टूरिज्म के लिए किया जा रहा है। अब हमें लोकतक लेक देख लेना चाहिए अलग से, अदरवाइज हमारी जानकारी जो है अधूरी रह जाएगी। पहले आप ये इमेजेस देखिए लोकतक लेक की, ये आपको दिख रहा है घास का छोटा छोटा ऐसे जो है इस पर, मतलब बड़ा भी थोड़ा हो सकता है, ऐसे फैला रहता है और इस पर जो है छहलाता रहता है, ज़मीन से नहीं जुड़ा हुआ है, नीचे छहलाता रहता है। इस पर आपके बार्किंग डियर होते हैं, है ना, बार्किंग डियर नहीं, सॉरी जंपिंग डियर होते, डियर होते हैं। मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा, स्पेसीज के बारे में, चिंता मत करिए, अगर मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा कोई नहीं, डिटेलिंग कर रहा हूँ मैं अभी। देखिए इस प्रोजेक्ट के डेवलपमेंट की डिमांड स्टेट गवर्नमेंट बहुत दिनों से कर रही थी, फाइनली गवर्नमेंट ने अप्रूवल दे दिया, मुश्किल से दिया क्योंकि जो एनवायरमेंट एक्टिविस्ट एक्टिविस्ट हैं बहुत इसके खिलाफ है। State government had been long demanding development of the project for a long time, लेकिन जैसे ही आपकी यूनियन मिनिस्ट्री ने उसको दिया, यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग देती है यहाँ पे इनलैंड वाटरवेज के लिए भी यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग ही देती है, तो कई जो है एनवायरमेंटल एक्टिविटीज एक्टिविटीज से नाराज हो गए, बोल रहे कि लोकतक लेक तो ऑलरेडी डिस्ट्रॉय हो रहा है, उसको आप पूरा डिस्ट्रॉय कर दोगे। यहाँ से बूस्ट मिलेगा इनलैंड वाटर ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी को नॉर्थ ईस्ट में, और साथ ही साथ टूरिज्म सेक्टर को बढ़ावा मिलेगा। कॉपी पेस्टेड लाइन देखिए आपको कहाँ से आई थी। कॉस्ट जो है इसका 25 करोड़ के आसपास का है। देखिए यहाँ पे एक्सीडेंट वगैरह भी कम होगा क्योंकि ये रोड और रेल से थोड़ा आपको पता ही है सेफ है उस एरिया में, खास करके जहाँ जो हिल स्टेट है, और नेचुरल रिसोर्सेज या फ्लो को डिस्ट्रॉय नहीं कर रहा है, तो इन लोगों का कहना है कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप ये समझिए कि लोकतक लेक है क्या। लोकतक लेक जो है आपके मणिपुर में फेमस है, एक फ्रेश वाटर लेक है नॉर्थ ईस्ट में। मोइरांग नाम की जगह मणिपुर में वहाँ पड़ता है। यहाँ पे फ्लोटिंग आइलैंड है, जो हमने घास की दिखाई को फुगड़ी, उसी को बोलते हैं फ्लोटिंग आइलैंड्स। इसको नेशनल पार्क भी बना दिया गया है, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क आपको याद रखना है इस लेक के लिए। यही जो फ्लोटिंग होता रहता है ये बहुत बड़ा टूरिज्म का यहाँ पे इसका इंपॉर्टेंस है। Let's do more detailing. आप यहाँ पे देखिए ये इंडेंजर्ड, इसकी स्पेसीज की क्या है स्टेटस आईयूसीएन में इंडेंजर्ड, एल्स डियर या संगाई बोलते हैं इसको, संगाई। ये डांसिंग डियर है क्योंकि ये अगर एक जगह खड़ा रहेगा तो वो डूब जाएगा, तो वो चलता फिरता रहता है, कूदता उछलता रहता है। यहाँ पे है आपका मोइरांग मणिपुर, वहाँ पे ये आपका लोकतक लेक है, इसी के लिए फेमस है। ये यूपीएससी में दो तीन बार आ चुका है। केबुल लमजाओ नेशनल पार्क, यहाँ पे केबुल लमजाओ क्या है देखिए, कई tiger bull vast Lamjao large land है ना, एक नेशनल पार्क है। डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट पड़ता है वहाँ पे मणिपुर में, 40 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में ही है। Only floating park in the world है, फ्लोट कर रहा है ये घास जो है फ्लोट कर रहा है, located in north north east India. और लोकतक लेक जो है पूरा उसमें वो नेशनल पार्क काउंट नहीं होता, जो फ्लोटिंग पोर्शन है वो नेशनल पार्क की तरह काउंट होता है, पार्क की तरह काउंट होता है। और यहाँ पे जो, जो चीज़ें मटेरियली जो आप देख रहे हो, जो मटेरियल इस पर फ्लोट कर रहा है, जो मैंने ग्रास बताया, तो वो डिकम्पोज्ड प्लांट मटेरियल है। जो प्लांट के ट्री से टूट जाता है ना, वो डिकम्पोज होकर फ्लोट करने लगता है, उसको हम लोग फुमड़ीज बोलते हैं, फुमड़ीज बोलते हैं। यहीं पे जो आपका रहता है नेचुरल रिफ्यूज है वो। तो यहाँ पे ये जो लोकतक लेके इसमें एल्स डियर या ब्रो एंटलर डियर भी बोलते हो। ब्रो जो होती है उसकी, उसमें एंटल, एंटलर दिखेगा आपको। और संगाई डियर भी बोलते हैं, डांसिंग डियर भी बोलते हैं क्योंकि वो उछलता कूदता रहता है। आईयूसीएन में इसकी जो स्टेटस है इंडेंजर्ड है, आपको याद रखना है। पहले ये इनिशियली तो सेंचुरी बना था 1966 में, लेकिन बाद में इसको 1977 में आ, ये गैजेट नोटिफिकेशन से नेशनल पार्क बना दिया गया। अब यहाँ पे brow antler deer, right, let's click over it. Brow antler deer या eld deer, known as Thamin और brow antler deer is an endangered species of deer indigenous to, ये साउथ एशिया में होता है। The species was first described and given in binomial nomenclature वगैरह, मणिपुर में ही इसकी नोमेनक्लेचर दी गई थी, है ना। इसी को मणिपुर में संगाई बोल रहे हैं। और, और कुछ जानना है क्या इसका? इसके देखिए एक स्पेसीज, इस थ्री सब स्पेसीज भी हैं इसके। मणिपुरी हो गया और ब्रो एंटलर डियर वो मणिपुर में हो गया, जो it is called Sangai in Meitei, Meitei community है, मेती लैंग्वेज है, उसमें उसको संगाई बोलते हैं। एक और होता है थामिन करके होता है, वो आपके म्यांमार में होता है। बाकी Cambodia, China, Laos, Thailand, Vietnam के एरिया में भी होता है। तो ये इसकी थ्री सब स्पेसीज हैं एल्स डियर की, आपके ब्रो एंटलर डियर की। ये देखिए इसकी जो है ब्रो एंटलर डियर, देख रहे हैं आप। हम्म, ये बारासिंगा के जैसा अपीयरेंस में है, लेकिन थोड़ी थोड़ी डिफरेंसेस होती हैं इसकी। तो यही है। अब नीचे इन्होंने बाद में एक्सप्लेन किया कि ड्राफ्ट क्या होता है शिप का, तो मैंने आपको बता ही दिया। वर्टिकल डिस्टेंस होती है वाटर लाइन और कील के बीच में, कील जो है आपके हल का बॉटम होता है। World's first CNG port terminal at Bhavnagar, Bhavnagar में सीएनजी का पहला दुनिया का टर्मिनल बनाया जा रहा है। देखिए भावनगर पोर्ट ऑलरेडी है आपके Gulf of Cambay west coast India में। जो गुजरात का आप अगर आप मैप बनाओ यहाँ पे ना, ठीक है, इंडिया के साथ, तो भावनगर आपके इसी एरिया में पड़ेगा। यहाँ पे भावनगर पोर्ट जो है all weather direct berthing port है स्मॉलर वेसल्स के लिए। आप ये वाला जो पोर्शन देख रहे हो ना गुजरात का, यहाँ पे भावनगर पड़ता है। अगर आप मैप में देखना चाहो तो ये देखो यहाँ पे भावनगर गल्फ ऑफ कैम्बे में पड़ रहा है, गल्फ ऑफ खंबात में पड़ रहा है, एक ही चीज़ है। तो यहाँ पे all weather direct breathing berthing port है या स्मॉलर वेसल्स के लिए, वहाँ पे वो लोग जो है अपना मतलब लंगर डालते हैं। तो यहाँ पे वर्ल्ड का पहला सीएनजी पोर्ट बनाया जा रहा है, टर्मिनल, है ना। ये भावनगर एक और चीज़ के लिए फेमस है। यहाँ पे गुजरात में रोरो फेरी सर्विस शुरू हुई थी। रोरो क्या होता है? रोल ऑन रोल ऑफ। जैसे मतलब अब गाड़ी है, सीधा सीधा गाड़ी को शिप पे चढ़ा दो, कोई कंटेनर वगैरह की जरूरत नहीं है, और फिर उसी तरह उसको चला के निकाल लो। तो इसी को बोलते हैं रोल ऑन। चढ़ाते समय भी रोल ऑन रोल ऑफ, उतार लो। ये प्राइम मिनिस्टर का ड्रीम प्रोजेक्ट था, इस पर बहुत ज़्यादा लॉसेज हो रहे हैं लोगों को, लेकिन एनीवे ये जो है the service was launch between Bhavnagar Ghogha and Bharuch का दहेज पोर्ट्स। कैसे था ये, इसकी मैप देख लीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा। ऐसा था इसका। देखिए अभी मैंने आपको यहाँ पे पढ़ाया है ना, आपको ये एरिया अब मैंने आपको क्या पढ़ाया था, भावनगर पढ़ाया था। तो भावनगर में घोघा नाम की जगह है, तो आप यहाँ पे भरूच है, देख रहे हैं गुजरात का ही पोर्शन है, नीचे आता है महाराष्ट्र, लेकिन गल्फ ऑफ खंबात ऐसे है, गल्फ ऑफ कैम्बे ऐसे है। तो कल को किसी को यहाँ पे भाव भरूच है, यहाँ पे भरूच है, तो वहाँ पे दहेज नाम की जगह है। अब दहेज से मान लीजिए किसी को यहाँ जाना है भावनगर, ठीक है, ऐसे जाना पड़ता। लेकिन हमने क्या किया कि यहाँ पे रोल ऑन रोल ऑफ जो है मोदी जी का ड्रीम प्रोजेक्ट था कि इसको डायरेक्ट कनेक्ट कर दीजिए, तो सीधा यहाँ से यहाँ कर सकते हो। तो इसी को बोलते हैं भावनगर, भावनगर भरूच या फिर घोघा और Dahej roll on roll off जो सिस्टम है, इसकी शुरुआत की गई थी। पहले तीन सौ पचास चालीस किलोमीटर देख लीजिए, और अब कितना पड़ रहा है, अब पड़ रहा है थर्टी किलोमीटर ओनली। पहले लगते थे सेवन आवर्स, अब लगते हैं ओनली डेढ़ घंटा। और रिसेंटली ये भी न्यूज़ आई थी कुछ दिनों पहले कि जो आपका दीनदयाल कांडला वाला जो पोर्ट ट्रस्ट है वो अब एक roll on roll off system की शुरुआत करेगा जेटी हजीरा पे भी, और ताकि आपका जो घोघा दहेज वाला फेरी सर्विस था और उसकी तरह एक और नई चीज़ की शुरुआत की जाए, उसको रीअटेम्प्ट किया जाए कि हम कई ऐसे प्रोजेक्ट लेके चलें। हजीरा यहाँ है, सूरत में है हजीरा, यहाँ से भी रोल ऑन रोल ऑन और रोल ऑफ की बात कर रहे हैं। बाकी घोघा आपके भावनगर में पड़ता है और दहेज आपके भरूच में पड़ता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। अब वहीं पे भावनगर में एक टर्मिनल बना रहे हैं सीएनजी के लिए भी। पोर्ट मैनेजमेंट के मॉडल मैं आपको पढ़ा दे रहा हूँ यहीं से आज, अच्छा इन्होंने दे दिया है, आपके मेंस के लिए भी काफ़ी उपयोगी है। पोर्ट मैनेजमेंट के मॉडल तीन होते हैं, ठीक है, सॉरी दो होते हैं। तो एक तो होता है सर्विस पोर्ट मॉडल। इसमें क्या होता है, the port authority owns the land. जैसे गवर्नमेंट का है तो गवर्नमेंट अथॉरिटी है पोर्ट की, वो अपने पास उसकी ज़मीन रखेगी, and all available asset, fixed हो मोबाइल हो, सारे उसी के होंगे, और रेगुलेटरी फंक्शन भी वही करेगी, पोर्ट के सारे फंक्शन करेगी। तो ये सर्विस पोर्ट मॉडल होता है। Here the port trust is both landlord and the cargo terminal operator. सब कुछ आपका, सारी जो कंपनी है, सारा जो पोर्ट है, सारा का जो सिस्टम है, सर्विस देखना, उसका ज़मीन रखना, सब कुछ आपका है। तो इसको बोलते हैं सर्विस पोर्ट मॉडल। अब यहाँ पे कंफ्यूज ना हो जाए कि सर्विस किसी और को दे रहे हैं, नहीं, सर्विस आप कर रहे हो इसलिए सर्विस पोर्ट मॉडल है। तो एक होता है लैंडलॉर्ड पोर्ट मॉडल। देखिए पब्लिकली गवर्नमेंट पोर्ट अथॉरिटी जो है रेगुलेटरी बॉडी की तरह एक्ट करेगा, लैंडलॉर्ड बनेगा, लेकिन प्राइवेट कंपनीज को बोलेगा कि आप जो है पोर्ट के ऑपरेशंस करिए, सर्विस दीजिए। तो वो लोग क्या करेंगे, कार्गो हैंडलिंग वगैरह करेंगे। जो जैसे आपका कामराजार पोर्ट है, मैंने आपको बताया था थोड़ा सा उसके बारे में कि वो थोड़ा आ, एक ही इंडिया का मेजर पोर्ट है जो कि कॉमर्शियल है, कॉरपोरेट है, तो वहाँ पे लैंडलॉर्ड लैंडलॉर्ड पोर्ट मॉडल है। सर्विस वगैरह ऑपरेशन वगैरह प्राइवेट कंपनी करती हैं, गवर्नमेंट जो है वो रेगुलेशन करती है और उसका जो है लैंड ओनिंग करती है। लेकिन सर्विस पोर्ट मॉडल में सर्विस किसी और को नहीं दोगे, अपने पास रखोगे सर्विस, इसलिए सर्विस पोर्ट मॉडल दिया जा रहा है नाम। हालांकि लैंडलॉर्ड सर्विस पोर्ट मॉडल दोनों साथ में नाम देना चाहिए था और इसको बोलना चाहिए था service port model, but anyway naming ऐसी है, याद रख लीजिए। सर्विस पोर्ट मॉडल में सब कुछ गवर्नमेंट के पास और लैंडलॉर्ड पोर्ट मॉडल में गवर्नमेंट के पास जो है पोर्ट रहेगी, पोर्ट रहेगी और रेगुलेशन रहेगा, लेकिन सर्विसेज जो है प्राइवेट को दे देंगे। Currently most major port trust जो है इंडिया में वो आपके टर्मिनल ऑपरेशन भी करते हैं, तो मोस्टली वो हाइब्रिड सिस्टम है, क्योंकि आपके देख रहे हैं ना कुछ जगह आपके लैंडलॉर्ड मॉडल है, कुछ जगह सर्विस पोर्ट मॉडल है, तो ओवरऑल एक कंट्री में hybrid model of port governance है। बस इतना ही बताना था इसमें शिपिंग में। नेक्स्ट में मिलेंगे तो रोडवेज चलेंगे। रोडवेज में एक्सीडेंट पे तो इतना कुछ डाल दिया है कि लेक्चर बड़ा हो जाएगा बेफालतू, जितना भी दुनिया भर का एक्सीडेंट से रिलेटेड एग्रीमेंट हो, चीज़ें हों, वो सब कुछ डाल दिया है, फोकस कहीं और हो गया। देख रहे हैं ना, road accident, third level high conference on road safety, integrated road accident database, accident accident accident. लेकिन हमें भी जल्दी करने की जरूरत है, अदरवाइज prelims में एक्सीडेंट हो जाएगा। तो आप भी जो अपना ख्याल रखिए, पढ़ाई करिए, तैयारी करिए। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, टाटा बाय बाय।